चलिए आज बनाते बहुत ही ज़्यादा टेस्टी Ghee cake, जिसे बनाना काफ़ी आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे आधे कप के करीब घी लिया है। अब हम इसे बाउल में डाल देंगे।
अब हम
हम इसमें ऐड कर देंगे वन बाई थर्ड कप के करीब पिसी हुई चीनी और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन बाई थर्ड कप के करीब मिल्क पाउडर, एक कप के करीब मैदा और एक कप के करीब दूध और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे कि इसमें एक भी लम्स नहीं होना चाहिए। तो अब हमारा यह बैटर तैयार है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून के करीब बेकिंग पाउडर और one by fourth table spoon के करीब बेकिंग सोडा और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम इस बैटर को अलग रखते हैं। अब हम एक बेकिंग टिन में बेकिंग पेपर डाल देंगे। आप चाहो तो तेल से भी ग्रीस कर सकते हो और तैयार किया हुआ बैटर डाल देंगे। अब हम इसके ऊपर से अपने मनपसंद की कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, जो भी आपको पसंद हो। मैंने यहाँ पे काजू, बादाम और किशमिश डाला है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑन करेंगे और हमें यहाँ पे उतनी बड़ी बर्तन लेनी है ना जिसमें हमारा बेकिंग टिन आसानी से आ जाए। अब हम इसमें डाल देंगे नमक। मैं ये नमक हमेशा कोई भी कुकीज़ बनाती हूँ या फिर केक बनाती हूँ तो यूज़ करती हूँ और फिर यूज़ करने के बाद स्टोर करके रख देती हूँ। अब हम यहाँ पे कोई भी स्टैंड या फिर कटोरी ले लेंगे, केक टीन डाल देंगे और इसे ढककर 40 टू 45 मिनट्स के लिए मीडियम फ्लेम पे बेक कर लेंगे।
अब हम
40 टू 45 मिनट्स बाद अब ये बहुत ही अच्छी तरीके से बेक हो गया है। तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये बेक हुआ है या नहीं? तो आप कोई भी नुकीली चीज़ लगा कर देखिएगा, अगर ये क्लीन होगा तो समझ जाइएगा कि बेक हो गया। अब हम इसे कढ़ाई से अलग करेंगे और कम्प्लीटली ठंडा होने के बाद इसे डिमोल्ड कर लेंगे।
हम।
हमने बटर पेपर लगाया था जिससे यह आसानी से निकल गया है और निकालने के बाद हम इसे अपने मनपसंद के कोई भी शेप में कट कर लेंगे और कट करने के बाद सर्व कर लेंगे। तो बस अब हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्पॉन्जी और बहुत ही आसान Ghee cake बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर से ट्राई करना। चलो बाय।